Hello friends, आपका हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो linear partial differential equation of order one, और ये पढ़ना है। सबसे पहले इसमें हम पढ़ते हैं वो है अपने पास Lagrange methods. Friends, Lagrange method क्या कहता है, सबसे पहले थ्योरम पढ़ते हैं। इसकी थ्योरम है वो है अपने पास the general solution of of the quasi linear equation. Quasi linear equation क्या होती है, P P plus Q Q equal to R is phi U V. ये अपने पास थ्योरम है, the general solution of quasi linear equation P P plus Q Q equal to R is phi U V, where phi is any arbitrary function, phi is an arbitrary function and u x one y x y z equal to c one and v x y z equal to c two are two independent solution, two independent solution solution of ये होता है d x upon p equal to d y upon q equal to d z upon r. Friends, ये होता है अपने पास लैग्रांज इक्वेशन। फ्रेंड्स, इसकी कुछ कंडीशंस होती है, वो होती है c one and c two एक तो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट होंगे and one at least one जो सॉल्यूशन होगा उसमें जेड जरूर या तो यू में होगा या वी में होगा, जेड जरूर कंटेन करना चाहिए। फ्रेंड्स, अब पढ़ते हैं working rule for solving P P plus Q Q equal to R by Lagrange equation. इसमें फ्रेंड्स स्टेप फर्स्ट होता है, स्टेप फर्स्ट वो है अपने पास put the given partial equation, put the given P D of the first the first order in standard form. Friends सबसे पहले हमने हमें इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करना होता है। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है, वो होती है अपने पास P P plus Q Q equal to R, जहाँ पी एंड क्यू हो जाते हैं वो एक्स वाई एंड जेड के फंक्शंस होते हैं। एंड पी स्मॉल पी है वो होता है अपने पास del z upon del x and small q होता है del z upon del y. Friends अब आता है अपने पास स्टेप सेकंड। स्टेप सेकंड क्या कहते हैं, राइट राइट डाउन लैग्रांज जो इक्वेशन थी उसको लिख देते हैं फॉर वन। जैसे इक्वेशन फर्स्ट थी अपनी ये थी, ये दोनों सेम ही है। इसके लिए हम लैग्रांज इक्वेशन लिख देते हैं। लैग्रांज इक्वेशन किस फॉर्म में होती है, वो होती है d x upon P equal to d y upon Q equal to d z upon R. इसको इक्वेशन नंबर टू दे देते हैं। अब स्टेप थर्ड क्या कहती है अपने पास, स्टेप थर्ड सॉल्व it. इसको सॉल्व करना है, सॉल्व करके हमें दो फंक्शन निकालने होते हैं। सॉल्व it first आएगा अपने पास u x y z equal to c one है, सेकंड आएगा v x y z equal to c two. अब हम इसको सॉल्व करने के लिए कोई भी मेथड अपना सकते हैं, उस मेथड हम आगे पढ़ेंगे। सॉल्व करने के लिए सिंपली हम दो को ले सकते हैं, सिंपली हम किसी तरह क्रिएट क्रिएट करके तीन को भी ले सकते हैं। इस तरह से हम दो फंक्शन निकाल लेंगे। एंड स्टेप फोर आएगा, वो आएगा अपने पास स्टेप फोर के लिए फाइव एंड जो you and we आया है इसको रखो इक्वल टू जीरो, ये अपने पास सॉल्यूशन आ जाएगा। या इसको हम और अच्छी तरह से लिखना चाहे तो u u equal to phi v और v equal to phi u, कुछ इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं हम इसको। अब फिर से इसे एग्जांपल ले लेते हैं। ये एग्जांपल ले लिया, सॉल्व करना है हमें। Solve y square z upon x P plus x z Q equal to y square, ये हमें सॉल्व करना है। फिर से इस तरह यहाँ पे अपने पास ये तो कैपिटल पी हो गया, कैपिटल पी, ये एक्स एक्स जेड जो हुआ ये अपने कैपिटल क्यू आ गया, ये अपने पास आर हो गया। अब अपने पास स्टेप फर्स्ट तो ये हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में हम देख सकते हैं, ये पी है, ये क्यू है, ये आर है स्टैंडर्ड फॉर्म में अपने पास। अब अब स्टेप सेकंड क्या कहता है अपने पास, स्टेप सेकंड कहता है उसको इस फॉर्म में लिख लो। तो इस फॉर्म में लिखने के लिए हमें d z upon y square z upon x sorry d x d y upon x z and d z upon y square, ये इस फॉर्म में आ गई। अब अपने स्टेप थर्ड कहता है कि solve it and u x y z बराबर c one and v x y z बराबर सी टू, तो इंडिपेंडेंट फंक्शंस होंगे, ये निकालने हैं हमें। अब फ्रेंड्स ये निकालने के लिए हम क्या करते हैं, फ्रेंड्स ये निकालने के लिए हम अपनी कुछ टेक्निक्स लगाते हैं। अब वो टेक्निक्स क्या हो सकती हैं, वो इस तरह से हो सकती है टेक्निक्स। जैसे अब इसमें हम टेक्निक लगाते हैं, लगाने की ट्राई करते हैं, तो ये लगा सकते हैं हम, इसमें एक्स को ऊपर ले जाए तो ये x d x upon y square z equal to d z upon x z equal to d z upon y square. Friends ये है, अगर हम देखो इन, इन दोनों को देखें, फर्स्ट और थर्ड स्टेप को देखें, वाई फर्स्ट एंड थर्ड, इसको देखें तो हम जैसे वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट जाएगा तो फंक्शन आएगा एक्स एंड जेड का ही रह जाएगा, इसमें वाई का कोई भी रोल नहीं रहेगा। तो वाई का रोल नहीं रहेगा तो ये हम लिख सकते हैं x d x upon z equal to y square से वाई स्क्वायर गया, ये वाई स्क्वायर है तो ये डी जेड, या इसको लिख सकते हैं हम x d x equal to z d z। अब फिर से हमने इसे इंटीग्रेशन कर देते हैं तो यह आ जाता है x square equal to z square plus c one, और इसको लिख सकते हैं x square minus z square equal to c one. फिर ये अपने पास इक्वेशन नंबर फर्स्ट आ चुकी है। अब फ्रेंड्स हम एक अब एक तो हमने निकाली, अब दूसरे के लिए हम कुछ टेक्निक लगाते हैं। अब दूसरे की टेक्निक लगाने के लिए हम इसका भी यूज़ कर सकते हैं। इसका यूज ऐसे कर सकते हैं, कहीं अगर इस क्वेश्चन में हमें x square minus z square मिलता तो उस कंडीशन में वहाँ पे हम सी वन लिख लेते हैं, लेकिन हमारे पास ऐसा कुछ नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे हम सिंपली हम देखते हैं, अगर हम फर्स्ट और सेकंड को ले लें तो जेड से जेड कट जाएगा, तो जेड अलग रह जाएगा, जेड का कोई रोल नहीं रहेगा, ओनली एक्स एंड वाई का जो फंक्शंस बन जाएंगे। तो इस इसको कर सकते हैं हम x y square d x equal to, यहाँ पे हमने जेड को जेड से काट दिया है, ये आ गया डी वाई अपॉन एक्स। अब इसका हमने एक्स के अंदर मल्टीप्लाई कर दिया तो ये होगा x square d x equal to y square d y. या अब इसे इंटीग्रेशन कर दिया तो ये आ गया एक्स, सॉरी यहाँ पे हमने इस क्वेश्चन में एक गलती की थी, टू आएगा या टू आएगा, या x square upon two two, तो ये टू इधर टू सी वन हो जाएगा। इस तरह से लिख सक लिखना है हमें। इसी तरह x cube upon three equal to y cube upon three plus c c two, इसको हम लिख सकते हैं x cube minus y cube equal to three c two, या इसको लिख सकते हैं x cube minus y cube equal to c two dash, इस तरह से लिख सकते हैं। अपने पास दो इक्वेशन आ चुके हैं फ्रेंड्स, ये और ये दो इक्वेशन आ चुकी हैं अपने पास। अब इन दोनों को अगर हम साथ में लिख दें तो x square minus z square and x cube minus y cube, तो ये अपने पास जो होगा वो ऑप्टिमल सॉल्यूशन होगा। फिर सब इसका और एग्जांपल ले लेते हैं, वो इस तरह से सॉल्व, ये अपने पास p plus three q equal to five z plus ten y minus three x. ये इस तरह से यहाँ पे अपने पास कैपिटल पी बराबर है अपने पास वन, कैपिटल क्यू बराबर थ्री एंड are बराबर अपने पास five z plus ten y minus three x, ये है अपने पास। अब फ्रेंड्स लैग्रांज इक्वेशन क्या कहते हैं, उसको हमें डी एक्स अपॉन पी बराबर d y upon q and d z upon r by Lagrange equation. Lagrange equation से हमने ये इस तरह से लिख लेना है हमें, तो इस तरह से लिखते हैं तो d x upon one equal to d y upon three equal to d z upon five z plus ten y minus three x, ये आ गया फ्रेंड्स अपने पास। अब हम इसको सॉल्व करते हैं, तो पहले ये दो कंडीशन ले सकते हैं क्योंकि यहाँ पे वाई एंड एक्स जो जेड नहीं है कहीं पर भी, तो ये ले लिया हमने डी एक्स, इसके अंदर इधर इधर मल्टीप्लाई किया तो three d x equal to d y. अब इसका इंटीग्रेशन क्या कर दिया तो ये आ गया three x equal to y minus c one, या थ्री एक्स इसको लिख सकते हैं y minus three x equal to minus c one, और इसको हम अच्छी तरह से लिख सकते हैं तो ये माइनस सी वन को हम सी वन डैश लिख सकते हैं, ये आ गया y minus three x equal to c one dash. ये अपने पास एक क्वेश्चन आ चुकी है। अब फ्रेंड्स हम सॉल्व करते हैं तो हम ये दोनों ले सकते हैं। अब ये दोनों ले लिए हमने तो ये आ गया d x upon one equal to d z upon five z plus ten. अब friends y minus three x है, यहाँ वाई माइनस थ्री एक्स को हम सी वन डैश से रिप्लेस कर सकते हैं, तो ये सी वन डैश आ गया, ये आ गया अपने पास। अब फ्रेंड्स इसका इंटीग्रेशन करना है हमें, तो इसका इंटीग्रेशन सिंपली कर सकते हैं डी एक्स, इसका इंटीग्रेशन तो ये हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा इसका, तो सॉरी एक्स, और इसका इसका जो करना हुआ इंटीग्रेशन वो हो जाएगा अपने पास वन अपॉन फाइव लॉग हाँ log five z plus ten c one. Friends ये हो जाएगा इसका इंटीग्रेशन। शायद हमें डिफरेंशियल करके चेक कर सकते हैं, तो डिफरेंशिएशन करेंगे तो five z upon ten c one आएगा, तो ऊपर फाइव जेड आएगा तो फाइव से फाइव कट के आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह अपने पास ये दू, दूसरी कंडीशन आ चुकी है प्लस सी टू डैश, तो ये आ चुका है अपने पास x minus one upon five log five z plus five z plus ten y minus three x equal to c two dash. तो फ्रेंड्स अपने पास ये दो इक्वेशन आ चुके हैं, इन दोनों इक्वेशन से हम सॉल्यूशन लिख सकते हैं। सॉल्यूशन होगा अपने पास होगा y minus three x and x minus one upon five log five z plus ten y minus three x. Friends इस तरह से अपने पास सॉल्यूशन आ गया। फ्रेंड्स हम एक और एग्जांपल लेते हैं, ये इस तरह का एक एग्जांपल है, solve B minus C by A Y Z P plus C minus A by B X Z Q equal to B minus A upon C X Y. ये अपने पास एक इक्वेशन है, अब इसको हम सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए फ्रेंड्स अपने पास ये ये देख सकते हैं, यहाँ पे ये P है, ये अपने पास Q है कैपिटल Q, ये अपने पास R है। तो लैग्रांज इक्वेशन क्या कहती है, लैग्रांज इक्वेशन कहती है Lagrange equation d x upon P बराबर डी वाई अपॉन क्यू बराबर डी जेड अपॉन are, ये हम रखते हैं। तो इससे अपने पास ये आ जाता है डी एक्स, ये तो ये तो ऊपर चले जाएगा, ये आ जाएगा B minus C Y Z equal to d y, और ये बी ऊपर चला जाएगा B C minus A X Z equal to d Z, और सी ऊपर चला जाएगा, ये आ जाएगा B minus A X Y. अब फ्रेंड्स हमारे पास ये आ चुके हैं। अब इसको किसी तरह सॉल्व करके और हमें ये दो यू और वी निकालने हैं। उसको निकालने के लिए फ्रेंड्स हम क्या कर सकते हैं, अगर हम सिंपली इसमें इसमें एक्स का मल्टीप्लाई कर दें, इसमें वाई का मल्टीप्लाई कर दें, इसमें जेड का मल्टीप्लाई कर दें और सम कर दें इनका, तो जो सम सम करने पे ये आ जाएगा a x d x plus b y d y plus c z d z, और इसे हमने नीचे सम किया तो ये x y z x y z सबसे कॉमन आ जाएगा, तो एक्स वाई जेड और ये हो जाएगा b minus c plus c minus a plus b minus a. देख सकते हैं फ्रेंड्स आराम से। फ्रेंड्स यहाँ पे ए माइन ए माइनस बी था, सॉरी ए माइनस बी, तो ए माइनस बी था अपने पास। फिर इनको मिलकर हमें कुछ इक्वेशंस बनानी है, हमने ये क्या है अब हम इसको देख सकते हैं। जैसे ये ये अपने पास बी था, सॉरी ये बी था, तो ये आ गया अपने पास ए माइनस बी। अब फ्रेंड्स हम देख सकते हैं बी से बी कट जाएगा, ए से ए कट जाएगा, सी से सी कट जाएगा, तो ये जीरो आ गया नीचे। ये हमारा रूल होता है कि हमें नीचे जीरो बनाना होता है, ये हम नीचे जीरो बना दिया तो ये ये आ गया अपने पास a x d x plus b y d y plus c z d z equal to zero. अब हम इसका हम अगर डिफरे इसका पार्शियल, अब फ्रेंड्स इसका हम इंटीग्रेशन करते हैं, तो इसका इंटीग्रेशन करने पर आ जाएगा a x square upon two plus b y square upon two plus c z square upon two equal to c one, या इसको लिख सकते हैं हम a x square plus b y square plus c z square equal to c one dash, जहाँ पे अपने पास सी वन डैश है, सी वन डैश बराबर two c, ये है अपने पास टू सी वन। अब हम फ्रेंड्स एक तो हम हमारे पास सॉल्यूशन निकाल चुके हैं, हमारे पास दूसरा सॉल्यूशन निकालना है। दूसरे सॉल्यूशन के लिए हमें कोई ना कोई टेक्निक फिर से लगानी पड़ेगी। फिर से हमने दूसरी टेक्निक लगाई है, वो वो टेक्निक लगा सकते हैं हम। जैसे यहाँ पे हम ए स्क्वायर एक्स का मल्टीप्लाई करें और नीचे भी ए स्क्वायर एक्स का मल्टीप्लाई करें तो इस कंडीशन में आ जाएगा a square x d x plus b square y d y plus c square z d z. Friends यहाँ पे हमने पहले टेक्निक लगाई थी उसमें सिंपली हमने नीचे किया था मल्टीप्लाई, यहाँ पे हमने ऊपर मल्टीप्लाई किया है और नीचे भी किया है, तो ये ये तो आ जाएगा नीचे मल्टीप्लाई करने पे सिंपली एक्स वाई जेड उसी तरह कॉमन आ जाएगा, जो पहले आए थे वो b minus c plus c minus a plus a minus b इस तरह आ जाएगा। तो ये इस इस तरह अपने पास आ जाएगा। फिर से नीचे वाला जीरो हो जाएगा तो ये आ जाएगा अपने पास a square x d x plus b square y d y plus c square z d z equal to zero. या इसका हम इंटीग्रेशन करें तो ये आ जाएगा a square x square upon two plus b square y square d y sorry upon two plus c square z square upon two equal to c two. या इसको हम लिख सकते हैं a square x square plus b square y square plus c square z square equal to c two dash, जहाँ सी टू डैश बराबर है अपने पास टू सी टू, ये अपने पास। अब फ्रेंड्स अपने पास ये दो इक्वेशन आ चुके हैं, एक इक्वेशन ये आ चुके हैं, एक इक्वेशन दो ये आ चुके हैं। जो तो अब हम सॉल्यूशन लिख सकते हैं। सॉल्यूशन जो होगा वो इस तरह से होगा अपने पास, a x square plus b y square plus c z square and a x square a square x square plus b square y square plus c square z square equal to zero. Friends ये अपने पास सॉल्यूशन होगा, फाई कोई phi an arbitrary function, phi an arbitrary function. अब फ्रेंड्स इसमें हमारे पास एक टाइप और बचा है, एक टाइप, उस टाइप को सीखने के लिए हम जैसे सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, y plus z p plus z plus x q equal to x plus y. इस तरह के अपने पास क्वेश्चन हो तो उसको सॉल्व कैसे करते हैं, उसको सिंपली पहले लैग्रांज इक्वेशन के हेल्प से हमें वही लिखना है जो हम पहले लिखते आ रहे हैं, d x upon y plus z upon d y upon z plus x equal to d z upon x plus y. फिर इक्वेशन फर्स्ट दे देते हैं इसको। अब हमें इसको सॉल्यूशन में जीरो बनाना होता है नीचे और ऊपर नीचे किसी से मल्टीप्लाई करना होता है। सिंपली हम जैसे अगर इसमें करना चाहें तो हम इसको कर सकते हैं, अगर हम d x minus d y करें तो d x minus d y करने पे अपने पास आ जाएगा, एक नई टर्म आ जाएगी, वो इसमें जेड कट जाएगा तो वाई माइनस एक्स ये आ जाएगा।
और इसी तरह हम अगर ये करें d y upon d y minus d z करें तो ये अपने पास आ जाएगा, एक्स कट जाएगा और ये आ जाएगा अपने पास जेड माइनस वाई। या फिर से हम इन दोनों को इन दोनों के हेल्प से अब सॉल्व करते हैं। तो इन दोनों के हेल्प से सॉल्व करने के लिए हम simply d x minus d y upon इसको माइनस साइन बाहर ले लेते हैं तो ये एक्स माइनस वाई आ जाएगा, माइनस साइन बाहर आ गए, लेकिन इधर से भी माइनस साइन बाहर बाहर लेंगे हम, यहाँ d y minus d z, यहाँ से हमने माइनस साइन बाहर लिया तो ये वाई माइनस जेड आ जाएगा और माइनस माइनस से दोनों से कट जाएगा। अब फ्रेंड्स अपने पास इसका हम इंटीग्रेशन कर सकते हैं, क्योंकि जैसे एक्स माइनस वाई बराबर टी मान लें तो d d x minus d y बराबर डी टी आ जाएगा। इस तरह वाई माइनस जेड बराबर कुछ वी मान लें तो d y minus d z बराबर डी वी आ जाएगा। तो ये आ जाएगा इसका integration log x minus y equal to log y minus z plus log c one. अब फ्रेंड्स ये आ गया अपने पास। अब फ्रेंड्स अपने पास ये आ चुका है log x minus y equal to log y minus z plus log c one. तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम log x minus y upon इधर इधर लाते हैं तो लॉग ये minus log y minus z हो जाएगा, तो log m minus log n by फॉर्मूले से log y minus z equal to log c one, या इसको लिख सकते हैं x minus y upon y minus z equal to c one. ये अपने पास इक्वेशन फर्स्ट ये थ्री दे देते हैं। अब फ्रेंड्स हमें से एक सॉल्यूशन और निकालना होता है, उस सॉल्यूशन निकालने के लिए हम simply d x minus d z कर लेते हैं। तो वो आ जाएगा d x minus d z बराबर आ जाएगा अपने पास, यहाँ से y की टर्म कट जाएगी तो z minus x, या इसको लिख सकते हैं हम d x minus d z equal to minus के साइन के साथ एक्स माइनस जेड। अब फ्रेंड्स अपने पास ये ये टर्म है, एक तो ये टर्म है अपने पास और एक ये टर्म है, इन दोनों की हेल्प से हम करते हैं तो ये आ जाएगा, सॉरी फ्रेंड्स इस टर्म की हेल्प से, इस टर्म की हेल्प से करते हैं तो ये आ जाएगा अपने पास d y minus d z equal to z minus y equal to minus d x minus d z upon x minus z. अब यहाँ से भी हम माइनस कॉमन ले लेते हैं तो ये आ जाएगा d y d z minus sorry d y minus d z equal to y minus z, नीचे से कॉमन लिया है और इधर इधर जो माइनस आएगा उसे माइनस कट जाएगा तो ये आ जाएगा d x minus d z upon x minus z. अब इसका हम इंटीग्रेशन कर देते हैं जो पहले किया था हमने, जैसे इसको टी मान लें तो log y minus log z बराबर log नहीं sorry d y minus d z बराबर डी टी आ जाएगा, तो ये आ जाएगा उसका one upon t d t आ जाएगा, तो उसका इंटीग्रेशन आ जाएगा Log y minus z equal to log x minus z plus log c one, जिसको हम सॉल्व करते हैं तो यह आ जाता है log y minus z upon x minus z equal to log c two देते हैं इसको सी टू, या इसको दे देते हैं, दोनों तरफ हमने एंटी लॉग ले लिया तो ये आ गया y minus z upon x minus z equal to c two. फिर इस तरह हम सॉल्यूशन जो लिख सकते हैं वो लिख सकते हैं फाइव, एक तो पहले वाला सॉल्यूशन जो कि ये आया अपने पास यहाँ से x minus y upon y minus z, x minus y upon y minus z, और सेकंड सॉल्यूशन आया है वो आया है y minus z upon x minus z. ये अपने दो सॉल्यूशन है जहाँ phi is an arbitrary function. Friends मैं ये नहीं कह रहा कि ये इससे हमारे पास ये दो सॉल्यूशन आए थे, ये यूनिक सॉल्यूशन है, ये सॉल्यूशन यूनिक नहीं होते, हम इसमें कोई और टेक्निक लगा के इनको अलग और तरह से कर सकते हैं तो इसके सॉल्यूशन एक से ज़्यादा आ सकते हैं।